हेलो एवरीवन एंड welcome. मैंने ऐसा कोर्स बना दिया है कि जिसमें आप जब आते हैं कोर्स को अट्यूनमेंट लेने के बाद शुरू करते हैं तो फिर आप अपने हर प्रॉब्लम, चाहे वो कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी नेगेटिविटी हो, उसे दूर कर सकते हो। आपका जो प्रॉब्लम है, चाहे वो कोई फिजिकल बीमारी हो, कोई आपका मेंटल स्ट्रेस हो, इमोशनल कोई इश्यूज हो, रिलेशनशिप में रिफ्लेक्ट हो रहा है, फाइनेंशियली आप स्ट्रगल कर रहे हो, कोई भी एस्पेक्ट हो, लेकिन उस पर ये काम करता है। सो मेनली आपको यहाँ पर अपनी लाइफ में जो भी चाहिए, मैं बोलता हूँ जो चाहो वो पा सकते हो, लेकिन उसके लिए वो फ्रीक्वेंसी क्रिएट करनी है, इसलिए मैं प्रैक्टिस करा रहा हूं आपको, राइट। तो आपको क्या सोचना है कि मुझे वो सब कुछ चाहिए जो मैं चाहता हूं, लेकिन मेरे अनुसार नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए जो ऊपर वाले ने मेरे लिए तय कर रखा है। अब मुझे बताओ, जो मैं चाहूंगा वो बेटर होगा या फिर जो ऊपर वाला चाहता है वो बेटर होगा? या मान लो किसी ने मांगा कि मेरी शादी हो जाए, एक लड़की ने बोला कि मेरी शादी हो जाए, ठीक है, और उसको उसकी शादी हो गई। अब शादी हो गई तो बोले कि भाई मेरी मनोकामना पूरी हो गई, बात तो मान ली गई। आपने जो मांगा था law of attraction से या भगवान से या यूनिवर्स से, आपको वो manifest हो गया। लेकिन छह महीने बाद वो जो सपनों का राजकुमार था अब विलन लगने लग गया, उसके साथ झगड़ा होने लगा, ठीक है, मनमुटाव होने लगा, और फिर लगने लगा कि नहीं अब तो एक साथ रहा नहीं जा सकता। तो इसमें गलती किसकी है? आपको लगा ना कि आपको लगा कि यही लड़का मेरे लिए ठीक है, या लड़के ने सोचा कि यही लड़की मेरे लिए ठीक है, और आपने manifestation करना शुरू किया और आपने बोला कि बस मेरे लिए तो यही चाहिए, मुझे तो यही चाहिए, मिल भी गया, लेकिन बाद में क्या, लाइफ लॉन्ग के लिए तो नहीं हुआ ना। मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूं, है कि नहीं। इसी तरीके से कोई बोले, मान लो manifestation में मान लेते हैं कोई पैसा मांगता है, ओके, किसी ने बोला कि मुझे दस लाख रुपए मिल जाए, फिर उसने बोला कि मुझे दस लाख रुपए मिल जाए, मिल जाए, मिल जाए, कहां से मिल जाए कुछ पता नहीं, कैसे मिल जाए कुछ पता नहीं, लेकिन उसको एक्चुअली दस लाख रुपए मिला। पता है कैसे मिला? ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। वो एक दिन अपनी गाड़ी लेके जा रहा था, मोड़ में एक ट्रक आया और एक्सीडेंट हो गया, ठोक दिया, और उस एक्सीडेंट में वो बेहोश हो गया। बेहोश होने के बाद जब उसका, उसको होश आया हॉस्पिटल में, तो पता चला कि वो ठीक है, लेकिन उसकी एक टांग काटनी पड़ी, उसका पैर काटना पड़ा। अब मालूम पड़ा कि जिससे एक्सीडेंट हुआ था, जिस ट्रक से, एक बहुत बड़ा ट्रांसपोर्ट कंपनी है, और उस ट्रांसपोर्ट कंपनी से जब बात की गई तो उन्होंने बोला कि आपको कोई कोर्ट केस करने की जरूरत नहीं है, आपको हम कंपनसेशन देते हैं, हम आपको दस लाख रुपए चेक काट के दे रहे हैं, इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने दस लाख रुपए चेक काट के दे दिया, हॉस्पिटल के बेड में उसने ले लिया। अब मुझे बताओ कि क्या ये manifestation पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, लिख के बताइए। उसको दस लाख रुपए तो मिला, मिला उसको, लेकिन ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? उसके हाथ में चेक है, लेकिन किस प्राइस पे दिया उसने, उसके अगेंस्ट में उसे क्या देना पड़ा, राइट? इसीलिए जब भी आप ऊपर वाले से, यूनिवर्स से, ब्रह्मांड से कुछ मांगो, राइट, तो उसमें हमेशा ये बोलो कि if this is for the highest good of all concern, अगर ये सर्व के भलाई के लिए हो तो ही मिले। प्लस अगर आप पैसा मांग रहे हो तो पैसा किस एवज में चाहिए, क्या करोगे जो मिलेगा, ये भी तो बताओ, राइट? जैसे मैं अगर बोलता हूं कि 10 लाख रुपए मैं हर महीने कमाऊं, जैसे एग्जांपल दे रहा हूं, तो 10 लाख रुपए महीना कमाने के लिए मुझे कुछ बोलना पड़ेगा ना, मैं क्या दूंगा? मैं बोलूंगा कि मैं हजारों को Reiki and Mind Power सिखा रहा हूं उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म करने के लिए, इसमें मुझे हर महीने 10 लाख रुपए मिल रहा है, सही है ना? तो अगर मैं हजारों लोगों की लाइफ ट्रांसफॉर्म कर रहा हूं और मैं 10 लाख रुपए कमा रहा हूं, तो ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव? आप लिख के दीजिए। Now tell me, मैंने एक प्राइस पे किया ना, मैंने बोला अफर्मेशन में बोल रहा हूं कि I earn 10 lakhs rupees per month consistently by helping thousands of people transforming their life. Exactly पूरा स्पेसिफिकली बता दिया मैंने कि मुझे चाहिए 10 लाख रुपए पर मंथ चाहिए, लेकिन किस एवज में चाहिए? मैं इतने हजार लोगों को उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म करने में मदद करूंगा। तो अब मुझे गलत तरीके से पैसे नहीं मिलेंगे और उस पैसे के एवज में मुझे कुछ गलत नहीं करना पड़ेगा, जैसे इसको अपनी टांग खोनी पड़ी। तो इसीलिए जब आप मांगते हो ना तो ध्यान से मांगो, मिल जाएगा। वो तथास्तु कभी भी करने के लिए तैयार है, लेकिन तथास्तु अगर गलत वजह से गलत तरीके से हो गया, क्योंकि उनको तो नहीं पता, उन्होंने बोला तुमने मांगा मैंने दिया, बात खत्म, ठीक है। इसीलिए manifestation में यह याद रखना। तो हम जब Reiki and Mind Power से हीलिंग करते हैं, उसमें भी जब भी किसी की हीलिंग करो तो आप हमेशा बोलो कि अगर ये सर्व के कल्याण में हो तभी ऐसा हो, तथास्तु। तो क्या होगा, अब भगवान के पास एक ऑप्शन है कि वो ऐसा ही करके देंगे या तो इससे बेटर करके देंगे। अब उनके हाथ में भी तो कुछ दे दो। समझ रहे क्या समझा रहा हूं? आप law of attraction को यूज कर ही रहे हो ऑल द टाइम। जब reiki and mind power practice करोगे तो law of attraction आपके लिए इजी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका एट्यूनमेंट हुआ है, आपके अंदर की एनर्जी की जो फ्रीक्वेंसी है वो चेंज होने लगी है, आप पॉजिटिव मैग्नेट बन रहे हो, ठीक है। एक महीना आरएमपी प्रैक्टिस करो तो आप एक लव मैग्नेट बनते हो। कितने लोग हैं यहाँ पे लव मैग्नेट बन चुके हैं? कितने लोग मानते हैं कि एक महीना अगर हम प्रैक्टिस करेंगे तो लव मैग्नेट बनते हैं? लिखिएगा L M in the chat box please, L M for love magnet. And then आपकी कोई प्रॉब्लम, कोई बीमारी, आपके परिवार में किसी को दिक्कत, आप हीलिंग करते हो तो उनको हीलिंग मिलती है और उनको भी फायदा होता है।
आप, आप दूसरों की जो दूर बैठे उनको डिस्टेंस हीलिंग भेजते हो, उनको भी फायदा होता है। कई बार आप मंत्र चैंटिंग करते हो, उससे भी कई सारे मैनिफेस्टेशन में कई लोगों की हीलिंग भी होती है, वो भी काम करता है। तो आप सेकंड मंथ में हेल्थ मैग्नेट बनते हो, अपनी हीलिंग होते हुए देखते हो, आपकी प्रॉब्लम, दर्द, बीमारी ठीक होती है, एंड देन आप अपने फैमिली की भी देखभाल कर पाते हो। और अगर आपकी इच्छा है और टाइम परमिट करता है तो आप समाज में भी लोगों की हेल्थ सुधार सकते हो, उनकी प्रॉब्लम, दर्द, बीमारी दूर कर सकते हो। सो मेनली यहाँ पर मैं जो सिखा रहा हूँ वो कि आप जो चाहोगे वो मिलेगा। आपको अच्छे हेल्थ मिलेंगे, आप अच्छे रिलेशनशिप क्रिएट कर सकते हो, अपने एनर्जी को पॉजिटिव बना सकते हो, चक्रों को बैलेंस कर सकते हो, ऑरा को पॉजिटिवली चार्ज कर सकते हो। ठीक है, ये सब तो हो रहा है ना। अब मैं थर्ड मंथ की बात करूंगा तो वहां पे मैं मनी मैग्नेट की बात करता हूं। अब जिसका इंटेंशन है पैसे कमाने का, उन्नति करने का, आगे बढ़ने का, बिजनेस करियर में अपने आप को आगे बढ़ाने का, तो मनी मैग्नेटिज्म भी काम करता है, क्योंकि आपके रूट चक्र बैलेंस हो चुके होते हैं, आपका थर्ड आई एक्टिवेट हो जाता है और आप तैयार होते हो अपनी ब्लॉकेजेस, मनी ब्लॉकेजेस को दूर कर आप मनी से रिलेटेड जितने भी अपॉर्चुनिटीज हैं, अच्छे लोग हैं, अच्छी नौकरी है, अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, उसे अट्रैक्ट करने में आप आगे आ जाते हो और आपकी एनर्जी बोलती है कि yes I am a money magnet. और फिर एक्चुअली में आपकी लाइफ में पैसे आने लगते हैं, पैसे की प्रॉब्लम सॉल्व होती है, आपको प्रमोशन मिलता है, आपका बिजनेस अच्छा होने लगता है और आपको लगता है कि जैसे कुछ मैजिक हो रहा है, जिनके, जिन्होंने पैसे लिए हुए थे वो लोग भी पैसे वापस कर रहे हैं। आजकल एकदम ही अलग टाइप का माहौल हो रहा है। अ, Reiki and Mind Power को यूज करेंगे तो हम मनी मैग्नेट भी बनते हैं। सो मेनली मैं, आ, मैं मैनिफेस्टेशन की बात कर रहा हूं, क्योंकि मैंने हमेशा बोला कि आपको हेल्थ चाहिए, वेल्थ चाहिए, मनी चाहिए, आपको you know kind of relationship better चाहिए या हैप्पीनेस चाहिए। ये जो हम चाहिए चाहिए बोलते हैं, इन्हीं को तो हम अट्रैक्ट करना चाहते हैं। लेकिन अट्रैक्ट करने के लिए क्या जरूरी था, पहले क्यों अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे थे, बताएंगे आप लोग? आप लोग आरएमपी ज्वाइन करने से पहले इन सारे पॉजिटिव चीजों को अट्रैक्ट क्यों नहीं कर पा रहे थे? टाइप करके बताएंगे किस लिए हुआ था ये, बोलिए। पहले क्या चीज थी जो रोक रही थी, जो आपको वो सब अट्रैक्ट करने में, हेल्दी होने में, बेटर रिलेशनशिप में रहने में, आ, you know financially free होने में आपको लग रहा था कि दिक्कत आ रही है, बाधा आ रही है, किस वजह से होगा? टाइप कीजिएगा in the chat box. Blockage, of course blockage है, नेगेटिविटी ज्यादा थी, राइट? नेगेटिव थॉट्स है, हम नेगेटिव थॉट्स को छोड़ ही नहीं पा रहे हैं। आदत ऐसी हो गई कि बस नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, और हम बोलते हैं हम डिप्रेशन में, हम बोलेंगे हमें एंजाइटी है, हमेशा यही बोलते रहेंगे, राइट? और उससे क्या हो रहा था कि हम उस नेगेटिव फ्रीक्वेंसी को ही नहीं छोड़ पा रहे थे और हमारे अंदर नेगेटिव बिलीफ्स बन गया था कि मैं ठीक नहीं हो पाऊंगा, मेरे रिलेशनशिप तो बस ऐसे ही है, पैसे तो बस ऐसे दिक्कत ही दे रहा है, पैसे का तो बहुत प्रॉब्लम है, पैसे कमाना मुश्किल है, पैसे जमा करना मुश्किल है, हो नहीं रहा है। लेकिन जैसे Reiki and Mind Power में सबसे पहला प्रोसेस जो होता है वो है एट्यूनमेंट। एट्यूनमेंट के प्रोसेस से ही वो जो एनर्जी एक्टिवेट होता है और प्लस जो आपकी ब्लॉकेजेस हील होनी शुरू होती है फर्स्ट डे इटसेल्फ से, नेगेटिविटी है तो ऑफ कोर्स आपका कुछ कार्मिक ब्लॉकेज होगा। अब वो कार्मिक ब्लॉकेज किसी दवाई से तो ठीक नहीं होगा, राइट? या तो आप अपनी अच्छाई से, अपने अच्छे कर्मों से उसे ठीक करो, या तो अच्छा है कि आप Reiki and Mind Power का एट्यूनमेंट लो और प्रैक्टिस शुरू करो और जल्दी से आप उस सारी ब्लॉकेजेस को दूर कर एक पॉजिटिव मैग्नेट बन जाओ, राइट? अपने कार्मिक अकाउंट को ठीक करना है, राइट? लाइफ में अगर सब कुछ अच्छा चाहिए तो ये कर लो, इससे आपकी लाइफ हमेशा ही अच्छी रहेगी और आपको कोई भी दिक्कत हो उसे आप हमेशा के लिए ठीक कर पाएंगे। किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना, मेडिसिन फ्री लाइफ जियो, ओके, और अपनी लाइफ को और बेटर बनाओ। Reiki and Mind Power के साथ खुश रहें, अपने आप को हील करें, अपने घर को पॉजिटिव बनाएं और सबको खुशियां दें, सबको प्यार बांटें और सबको बोलें तथास्तु Reiki. यही मैं आप लोगों के लिए शुभकामनाएं देता हूं। Thank you so much. Keep healing, keep smiling and Reiki bless you.